हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ आप लोगों को ई बुक्स और ई नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक भारत का भौतिक पर्यावरण इस बुक को पढ़ रहे थे। इस बुक का सेकंड चैप्टर कंप्लीट करने के बाद हम लोग थर्ड चैप्टर पर आ चुके हैं, जिसका नाम क्या है? अपवाह तंत्र। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर, जनरल नॉलेज के लिए के लिहाज से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। हम लोगों को आसपास जो है बहुत सारी नदियां जो है वो दिखाई पड़ती हैं। आप में से भी बहुत से लोग उन नदियों के किनारे बसे नगरों में रह रहे होंगे। आज हम लोगों को इस वीडियो में यह समझना है कि भारत में किस तरीके से नदियां जो हैं या नदियों का अपवाह तंत्र हम लोगों को दिखाई पड़ता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जुड़े रहिएगा। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो चैप्टर है इन वीडियोस के माध्यम से या आज जो हम लोग वीडियो समझेंगे वो बहुत अच्छे से समझ आएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को परिचय दिया गया है एनसीईआरटी में, जिस तरीके से बताया गया है कि एक नदी क्या होती है, अपवाह क्या होता है, अपवाह तंत्र क्या होता है, अपवाह द्रोणी क्या होता है, एक एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझते हुए हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। चलिए, क्या लिखा हुआ है कि एक नदी विशिष्ट क्षेत्र से अपना जल बहाकर लाती है, जिसे जल ग्रहण या फिर इंग्लिश में बोले तो कैचमेंट जो है क्षेत्र कहा जाता है। आप लोगों ने कभी सोचा है कि नदियों में पानी जो है वो कहां से आता है? देखिए, आप लोगों को यह तो पता है कि नदियां जो है, बहुत सी नदियां जो है वो पहाड़ों से अपना जल जो है वो लेकर आती हैं। पहाड़ों मतलब वो जो पहाड़ है बहुत ऊंचाई पर उन, उनकी जो हाइट है बहुत ज्यादा होती है, उन पर बर्फ जो है वो बहुत अच्छे से जमी जमा होती है। बर्फ जमा होती है, साल भर वहां पर बर्फ जमा होती है, तो उनसे जो नदियां निकलती हैं और जो नदियों का पानी, मतलब ऑब्वियसली अगर यहां पर जो बर्फ जमी है उसको बोला जाता है ग्लेशियर। ये नदी जो है ग्लेशियर से जो है अपना पानी जो है वो लेकर आ रही है। तो ये जो क्षेत्र जहां से कोई नदी अपना पानी लेकर आती है उस क्षेत्र को बोला जाता है जल ग्रहण क्षेत्र या फिर कैचमेंट एरिया। ये तो एक रिवर का एग्जाम्पल हो गया जो पहाड़ से निकल रही है। अगर कोई नदी पहाड़ से नहीं निकल रही है, उसका पानी जमीन से ही निकल रहा है, तो उसका जो कैचमेंट एरिया या जल ग्रहण क्षेत्र हो जाएगा वो जमीन हो जाएगी। एक नदी एवं उसकी सहायक नदियों द्वारा अपवाहित क्षेत्र को अपवाह द्रोणी बोलते हैं। सपोज करिए कोई नदी बह रही है, ऐसे कोई नदी जो है बह रही है, उसकी सहायक नदियां हैं, इसकी डायरेक्शन जो है मैंने बना दी है किस डायरेक्शन में वो नदी बह रही है। उस नदी के पास जो है मान लीजिए बहुत सारी नदियां उसमें आकर मिल रही हैं। सहायक नदी किसको बोलते हैं? एक बड़ी और लंबी नदी के साथ जो नदियां आकर मिलती हैं उसको सहायक नदी या फिर इंग्लिश में बोले तो ट्रिब्यूटरी हम लोग कह सकते हैं। तो मान लीजिए ये जो बड़ी नदी है इसमें कुछ नदियां जो है वो आकर मिलती हैं। ये नदियां अगर इसमें आकर मिल रही हैं, सपोज करिए ये बहुत सारी नदियां हम लोगों ने इसमें मिला दी हैं, ये नदियां छोटी छोटी नदियां जो है हम लोगों ने इसमें मिला दी हैं। तो ये मुख्य नदी और सहायक नदियों द्वारा जो क्षेत्र अपवाहित होता है, तो ये जो पूरा क्षेत्र है इस क्षेत्र को बोला जाता है अपवाह द्रोणी। क्या बोलेंगे?
अपवाह द्रोणी। तो हम लोगों ने दो चीजें यहाँ पर समझ ली कि एक नदी जहाँ से अपना जल लेकर आती है उस क्षेत्र को बोलते हैं जलग्रहण क्षेत्र, इंग्लिश में उस क्षेत्र को बोलते हैं कैचमेंट एरिया। और अगर एक मुख्य नदी जिसमें अन्य सहायक नदियाँ भी आकर मिलती हैं तो मुख्य नदी और सहायक नदियों द्वारा जो पूरा क्षेत्र अपवाहित होता है, जहाँ से पानी गुजरता है, इस पूरे क्षेत्र को बोलते हैं अपवाह द्रोणी। क्या बोलते हैं? अपवाह द्रोणी। सीधे सीधे अति लघुत्तरीय प्रश्नों में इनकी आप लोगों से डेफिनेशन पूछी जा सकती है। पूछा जा सकता है कि जल ग्रहण क्षेत्र किसको बोलते हैं, अपवाह द्रोणी किसको बोलते हैं, तो इनकी एक डिफाइंड डेफिनेशन है, वो आप लोगों को याद रखनी है। आगे क्या बोला गया है कि भारतीय अपवाह तंत्र में अनेक छोटी बड़ी नदियाँ शामिल हैं। हम लोगों को ये पता है कि भारत में बहुत सी नदियाँ बड़ी नदियाँ हैं, जैसे गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, ये बहुत बड़ी बड़ी नदियाँ हैं। और कुछ नदियाँ बहुत ज़्यादा छोटी हैं, जैसे कि माही, लूनी, ये जो नदियाँ हैं बहुत छोटी हैं। तो यही बात यहाँ लिखी गई है कि भारत में अनेक बड़ी और छोटी नदियाँ हैं। ये तीन बड़ी भू आकृतिक इकाइयों की उत्विकास प्रक्रिया तथा वर्षण की प्रकृति व लक्षणों के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुई हैं। अब ये जो नदियाँ हैं ना, ये नदियों की उत्पत्ति जो है अलग अलग तरीके से हुई है। कुछ नदियाँ जो है उद्विकास मतलब प्लेट्स के टकराने की वजह से जमीन या पर्वत जो है ऊपर उठा और ग्लेशियर के जमने से वहाँ पर कुछ नदियों की उत्पत्ति हो रही है, कुछ की उत्पत्ति बारिश के पानी से हो रही है, कुछ जमीन से निकल रही है। तो इनकी उत्पत्ति की जो सन, उत्पत्ति इनकी जो हुई है वो अलग-अलग तरीके से हुई है, वो बात यहां पर लिखी गई है। भारतीय अपवाह तंत्र को विभिन्न आधारों पर वर्गीकृत किया जा सकता है। समुद्र में जल विसर्जन के आधार पर इसे दो समूहों में बांटा जा सकता है। देखिए, नदियों को तो हम कई तरीके से डिवाइड कर सकते हैं कि नदियां किस तरीके से निकलती हैं, किस समय निकलती हैं, अलग-अलग तरीके से हम डिवीजन कर सकते हैं। सबसे सहूलियत वाला जो डिवीजन हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना है और जो समझने के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि देखिए, हम लोगों को पता है कि ये भारत का मैप है। भारत में हम लोगों को पूर्व की साइड जो है बंगाल की खाड़ी, जिसको हम लोग बे ऑफ बंगाल बोलते हैं, हम लोगों को दिखाई पड़ता है। यहां पर हम लोगों का क्या है, बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। और जो पश्चिम की साइड हम लोगों को सागर दिखाई पड़ता है वो दिखाई पड़ता है हम लोगों को अरब सागर। हम लोगों को ये भी पता है कि भारत में बहुत सारी नदियाँ जो हैं, लगभग 80% जो नदियाँ हैं वो बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित करती है, बहुत सारी। अभी हम लोग मैप बनाएँगे उसमें मैं आप लोगों को बताऊँगा, अभी के लिए मैं बता दे रहा हूं। जैसे कि मान लीजिए गंगा है, यमुना गंगा में मिल जाती है, फिर महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये कुछ नदियां हैं जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित करती हैं। ऐसे ही कुछ नदियां जो है वो अरब सागर में, बहुत कम नदियां ऐसी हैं जो अरब सागर में अपना जल ले जाती हैं, जैसे कि नर्मदा, तापी और भी कुछ छोटी छोटी नदियाँ हैं। तो इन नदियों के बेसिस पर जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल ले जाती हैं, अरब सागर में अपना जल ले जाती हैं, इस, इस तरीके से हम लोग जो है अपवाह तंत्र दो तरीके से हम लोग वर्गीकृत करके पढ़ सकते हैं। एक जो अरब सागर का अपवाह तंत्र है और दूसरा जो बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र है। ये एक अच्छा डिवीजन है जो हम लोगों ने पढ़ने के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये अपवाह तंत्र दिल्ली, कटक, अरावली और सह्याद्री द्वारा विलग किए गए हैं। अब देखिए अलग अलग नदियों का अपवाह तंत्र मतलब बहने वाला एरिया भी जो होता है वो अलग होता है। अब इनका डिवीजन भी कुछ तरीके से हुआ है। हम लोगों को पता है कि दिल्ली की लोकेशन क्या है, तो ये दिल्ली है। अगर कटक, दिल्ली, कटक, अरावली की लोकेशन हम लोगों को पता है कि ये अरावली जो है पर्वत है। फिर सह्याद्री मतलब क्या है, ये पश्चिमी घाट हम लोगों को जो है, पश्चिमी घाट हम लोगों को दिखाई देता है। तो ये जो डिवीजन है ये नदियों का डिवीजन है, नदियों के अपवाह तंत्र का डिवीजन है। अब देखिए साफ साफ आप लोग देख सकते हैं, ये जो लाइन जो है यहाँ पर दिखाई पड़ रही है, ये देखिए एक लाइन जो है हम लोगों को दिखाई पड़ रही है, ये बेसिकली डिवीजन है। इस डिवीजन के जो वेस्ट साइड नदियां बहती हैं, इस डिवीजन की जो पश्चिमी साइड जो नदियां बहती हैं वो अपना जल कहां ले जाती हैं, वो ले जाती हैं अरब सागर में। और इसी डिवीजन के जो ईस्ट साइड यानी पूर्व साइड जो नदियां बहती हैं वो नदियां अपना जल ले जाती हैं बंगाल की खाड़ी में। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है, दिल्ली, कटक और अरावली, सह्याद्री को ही मिलाकर ये लाइन खींची गई है। तो ये अपवाह तंत्र दिल्ली, कटक, अरावली, सह्याद्री द्वारा विलग किया गया है। कुल अपवाह क्षेत्र का 77% भाग, जिसमें गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, कृष्णा आदि नदियां शामिल हैं, बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित करती हैं। मैंने आप लोगों को क्या बताया, नदियों का विसर्जन दो ही जगह होता है, या तो वो अरब सागर में होता है या फिर वो बंगाल की खाड़ी में होता है। लेकिन अधिकतर नदियां जो भारत में बहती हैं, मतलब 77%, लगभग लगभग 80%, और एग्जैक्ट यदि बात की जाए तो 77% जो नदियां भारत में बहती हैं वो नदियां कहां पर अपना जल विसर्जित करती हैं, कहां ले जाती हैं, वो नदियां ले जाती हैं बंगाल की खाड़ी में। कहां पर? बंगाल की खाड़ी में। और जो 23% जो नदियां हैं, जिनमें मुख्य नदी कौन कौन सी हैं, नर्मदा, ताप्ती, और वो नदियां जो है अपना जल जो ले जाती हैं वो ले जाती हैं अरब सागर में। मतलब आप लोग समझ चुके हैं कि ज्यादातर जो नदियां भारत में बहती हैं वो बंगाल की खाड़ी में अपना जल ले जाती हैं, और 23% मतलब बहुत कम नदियां जिनमें नर्मदा और ताप्ती आती हैं वो अपना जल जो है वो अरब सागर में गिराती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, आप लोगों को याद रखना है। पूछा जा सकता है कि भारत की अधिकतर नदियां अपना पानी कहाँ ले जाती हैं, बंगाल की खाड़ी में। ठीक है। जल संभरण क्षेत्र के आधार आकार के आधार पर भारतीय अपवाह द्रोणियों को तीन भागों में बांट सकते हैं। जल संभरण क्षेत्र मतलब वही अपवाह क्षेत्र हम लोग बात कर रहे हैं। इन अपवाह द्रोणियों को जो है तो हम लोग तीन भागों में जो है डिवाइड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जल संभरण क्षेत्र मतलब जो कैचमेंट एरिया हम लोगों ने डिस्कस किया था, देखिए पहली स्लाइड में ही हम लोग आ जाते हैं। यहाँ पर अपवाह द्रोणी जो है ना, भारत में जो मुख्य नदी है और ये सहायक नदी है। जैसे ये मुख्य नदी मैंने आप लोगों को बना दी, और ये मान लीजिए इसमें जो नदियां मिल रही हैं, ये वाली जो नदियां हैं ये सहायक नदियां हैं। अब ये मुख्य नदी है, सहायक नदी है। ये अपवाह द्रोणी जो मैंने आप लोगों को ये वाला जो क्षेत्र बनाया है ना, इस तरीके का क्षेत्र हर नदी का अपना एक अलग क्षेत्र होता है। तो कुछ नदियों का क्षेत्र बड़ा बड़ा होता है। ये जो मैंने बॉक्स बनाया है ना, कुछ का बॉक्स ये बड़ा है, कुछ का बॉक्स क्या होगा छोटा। मान लीजिए कोई छोटी नदी है और उसमें छोटी छोटी जो है वो सहायक नदियां आकर मिल रही हैं, तो ये इस तरीके से इसका जो है अपवाह क्षेत्र हो जाएगा। जैसे ये बड़ा अपवाह क्षेत्र, एक छोटा अपवाह क्षेत्र है। तो ये अपवाह क्षेत्र का जो क्षेत्रफल है उसके बेसिस पर हम लोग जो है नदियों का डिवीजन कर सकते हैं, बड़ी द्रोणी, छोटी द्रोणी और उससे भी ज्यादा छोटी या फिर द्रोणी। जैसे कि मुख्य नदी, यदि उसका अपवाह, यदि कोई नदी है उसका अपवाह क्षेत्र 20,000 वर्ग किलोमीटर से अधिक है, ऑब्वियसली कोई नदी है मान लीजिए और उसका अपवाह क्षेत्र 20,000 वर्ग किलोमीटर से अधिक है, तो फिर उस द्रोणी को हम लोग मुख्य या बड़ा जो है अपवाह क्षेत्र बोलते हैं। तो भारत की जो बड़ी बड़ी नदियां हैं जैसे कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, ताप्ती, नर्मदा, माही, पेन्नार, साबरमती, बराक, ये सब नदी जो हैं इनका जो अपवाह क्षेत्र वो 20,000 वर्ग किलोमीटर से क्या है ज्यादा है। इसमें 14 नदी द्रोणियां जो है वो शामिल हैं और उन नदियों के नाम कुछ इस तरीके से, ये बड़ा अपवाह क्षेत्र है, ठीक है, मुख्य नदी द्रोणियों का। इसके बाद जो अपवाह क्षेत्र आता है वो देख लेते हैं दूसरे नंबर पर, उनको मध्यम नदी द्रोणी बोलते हैं और इसका अपवाह क्षेत्र 2000 से 20,000 वर्ग किलोमीटर था। इसके पहले का जो अपवाह क्षेत्र था वो बड़ा था, प्रमुख नदी द्रोणी का था और उसमें 20,000 किलोमीटर से अधिक का आ रहा था। दूसरा जो मध्यम नदी द्रोणी का अपवाह क्षेत्र है वो 2000 से 20,000 वर्ग किलोमीटर है और इसमें 44 नदी द्रोणियां शामिल हैं। नाम क्या है? कालिंदी, पेरियार, मेघना, ये सब, ठीक है। लघु नदी नदी द्रोणी कौन सी है जिसका अपवाह क्षेत्र 2000 वर्ग किलोमीटर से कम है। मतलब तीन तरीके से हम लोगों ने डिवीजन पढ़ चुके हैं, एक 20,000 वर्ग किलोमीटर से ज्यादा, एक हम लोगों ने पढ़ा है 2000 से 20,000 वर्ग किलोमीटर, और एक जो लास्ट वर्गीकरण है वो 2000 से कम वर्ग किलोमीटर। इसमें ऑब्वियसली ये तो छोटी छोटी नदियां हैं, तो इसमें जो वर्ष नदियां आएंगी वो नदियां जो हैं वो पहली बात तो बहुत कम जो है बारिश प्राप्त करती हैं, तो इसमें न्यून वर्षा के क्षेत्रों में बहने वाली बहुत सी नदियां जो होती हैं वो शामिल होती हैं। तो ये हम लोगों ने अपवाह द्रोणी का जो वर्गीकरण पढ़ा था वो पढ़ा था। तो एक तो डिवीजन हो गया कि भाई अपवाह द्रोणी के बेसिस पर या अरब सागर या बंगाल की द्रोणी, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के बेसिस पर। उद्गम के प्रकार, प्रकृति व विशेषताओं के आधार पर भी भारतीय अपवाह तंत्र को हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में विभाजित किया सकता है। देखिए एक डिवीजन तो आप ये कर सकते हैं कि भाई कुछ नदियां जो बंगाल की खाड़ी में बह रही हैं और एक अरब सागर में बह रही हैं, एक डिवीजन ये हो सकता है नदियों को समझने की दृष्टि से। दूसरा डिवीजन क्या हो सकता है? दूसरा डिवीजन ये हो सकता है तो भारत में भाई दो तरह की नदियां हैं, एक जो हिमालय पर्वत से निकल रही हैं और दूसरा जो प्रायद्वीपीय भारत में बह रही हैं। कुछ नदियां ऐसी हैं जो हिमालय पर्वत से निकल रही हैं, जैसे इसके उदाहरण क्या है, गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, ये नदियां जो है वो हिमालय पर्वत या ग्लेशियर से निकल रही हैं। लेकिन कुछ नदियां जो है वो प्रायद्वीपीय भारत में बह रही हैं। तो दो तरीके का वर्गीकरण भी हम लोग पढ़ सकते हैं, ये बात यहां पर लिखी गई है। क्या उद्गम के प्रकार, प्रकृति और विशेषताओं के आधार पर भी भारतीय अपवाह तंत्र को हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में विभाजित किया जा सकता है। यद्यपि इस विभाजन योजना में चंबल, बेतवा, सोन आदि नदियों के वर्गीकरण की समस्या उत्पन्न होती है। क्या होता है कि अगर हम इस तरीके का डिवीजन करें कि हिमालय पर्वत की नदियां और प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, तो इस वर्गीकरण में ये जो कुछ नदियां हैं ना, जैसे कि चंबल, बेतवा, सोन, इन नदियों का वर्गीकरण हम लोग को समझ में नहीं आता कि इनका वर्गीकरण किस तरीके से करें, क्योंकि ये जो नदियां हैं हिमालय पर्वत की सहायक नदियां भी बन जाती हैं और प्रायद्वीपीय भारत में भी बहती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को बताता हूं, एक रिवर चंबल का उदाहरण हम लोग ले लेते हैं। जैसे कि ये मैंने भारत बनाया, भारत में जैसे कि मान लीजिए मैंने गंगा नदी बनाई जो कि उत्तराखंड से निकलती है, ये गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित कर रही है।
गंगा नदी की एक मुख्य सहायक नदी है जिसका नाम क्या है? यमुना। गंगा नदी की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है उस नदी का नाम है यमुना। यह है गंगा, यह है यमुना। इस यमुना में एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम क्या है? चंबल। क्या नाम है? चंबल। यहां पर मैं लिख दे रहा हूं चंबल। यह है यमुना, यह है यमुना और ये है गंगा। अब देखिए ये लाइन यहां पर लिखी हुई है कि यहां पर कुछ नदी के वर्गीकरण में समस्या उत्पन्न होती है। अब चंबल रिवर, चंबल रिवर कहां पर जा रही है? यमुना में जा रही है। और यमुना किस में जा रही है? गंगा में जा रही है। तो इस तरीके से आप बोल सकते हो कि भाई ये जो चंबल रिवर है ये हिमालयी अपवाह तंत्र का हिस्सा है। लेकिन दूसरा व्यक्ति ये बोल सकता है भाई ये चंबल रिवर जो है वो प्रायद्वीपीय भारत में बह रही है और प्रायद्वीपीय भारत में बह रही है इसलिए ये प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र का हिस्सा है। तो ये जो रिवर है ना, जैसे चंबल, बेतवा, सोन, ये नदियों का वर्गीकरण समझ में नहीं आता, इसलिए ये वाला वर्गीकरण बहुत हद तक काम का नहीं है, क्योंकि उत्पत्ति व आयु से ये हिमालय से निकलने वाली नदियों से पुरानी है, फिर भी ये अपवाह तंत्र वर्गीकरण का सर्वाधिक मान्य आधार है। मतलब ये वाला जो वर्गीकरण है ये इन नदियों के लिए सही है, सही नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है, समझने के दृष्टिकोण से इससे अच्छा डिवीजन हमारे पास नहीं हो सकता कि एक डिवीजन हो, हो गया हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। यद्यपि मतलब हालांकि ये नदियों का वर्गीकरण हम इस वर्गीकरण का हिस्सा नहीं मान सकते, लेकिन और दूसरा हमारे पास तरीका भी नहीं है समझने का, इसलिए हम लोग यही वाला वर्गीकरण मतलब हिमालयी वर्गीकरण, हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, सिर्फ यही वाला हम लोग समझ जाते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को जो अपवाह तंत्र है उससे संबंधित, जैसे नदी द्रोणी क्या होता है, जल संभर क्षेत्र क्या होता है और नदियों का वर्गीकरण हम किस तरीके से कर सकते हैं, ये एक बेसिक जो वीडियो थी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी तरीके से मैग्नेट ब्रेन्स आसान भाषा में आप लोगों को एनसीईआरटी में जो बातें लिखी हुई हैं वो समझाने का काम करता है। साथ ही साथ हम आप लोगों के लिए CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board और एमपी बोर्ड में क्लासेस जो है वो लेकर आए हैं। राजस्थान बोर्ड, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी जो है आप लोगों के लिए चल रही हैं। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को डे टू डे अपडेट्स के लिए हम लोगों के जो सोशल मीडिया चैनल्स हैं जैसे कि यूट्यूब, फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप जैसे चैनल, ये चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि अपडेट्स जो है आप लोगों को मिल सके। वीडियोस को लाइक करना है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ वीडियोस को शेयर करना है। W W W dot magnet brains dot com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। अगर आप लोगों को ई नोट्स और ई बुक्स की रिक्वायरमेंट है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए thank you, thank you so much.